आज मैं फिर एक नई टोपिक के साथ आई हूँ और आज का मेरा टोपिक है गेनो मसाज ओयल के बेनिफिट्स के बारे में आज हम जानाइंगे इस तेल की क्या क्या बेनिफिट्स है इसकी क्या खासियत है और इसे कौन-कौन यूज कर सकता है कैसे यूज कर सकते हैं और लास्ट में मैं कुछ ट्रिप्स भी आप लोगों को सेयर करूँगी जो कि डियक्षन फैमिली में जो मेंबर है डिश्टूटर है उन्हें काफी ज़्यादा हेल्प मिलेगी तो लास्ट तक बने रहें डियक्षन मसाज ओयल को खास तरह से नेचरल एंटी अक्सिडेंट से यूगत मसाज ओयल एक मल्टी प्रोडेक्ट है इस तेल की यह खासियत है कि यह पूरे विश्व की एक मात्र ऐसी मसाज ओयल है जिसमें गैनो डर्मा का 30% यूज किया गया है गैनो मसाज ओयल प्योर पॉम ओयल और गैनो डर्मा लूशिडम के पौडर के साथ मिक्स कर इसे तयार किया गया है पॉम ओयल बहुत ही इजली हमारे इसकिन की गहराई तक पहुंसता है और गैनो डर्मा लूशिडम भी हमारे इसकिन की गहराई तक जाकर सेल से गंदगी को बाहर निकालता है, सेल की सफाई करता है, जिससे इसकीन स्वस्त रहता है, सुन्दर चम की लिए वो मुलायम होती है गैनो मसाज ओयल में 30% गैनो डर्माद पौडर और 70% प्योर पॉयल का मिश्रन है इसमें बिटैमिन E और बिटैमिन के भरपूर होने के कारण इसकीन पर फैरनेस लाता है और बिटैमिन के इसकीन को पोशन देते हुए बढ़ती उम्र को कम करता है और योवन वस्ता को बनाये रखता है कई अश्टडी से या बात सामने आई है कि जब भी हम बजार से कोई आम मसाज ओयल को लाकर इस्तमाल करते हैं जिसे हमारे इसकीन रूखी होने के साथ साथ फटने लगती है यदि आप लगातार गलत मसाज ओयल का यूज करते हैं तो आपको इसकीन केंसर जैसी प्रोबलम भी होने की चांसे हो सकती है जो बहुत ही डेंजर प्रोबलम है बट डोंट वरी आपको डरनी की जरुरत नहीं है क्योंकि डेक्शन एक ऐसी एक लोती बहतरीन गैनो मसाज ओयल आपके लिए लाया है जो आपके बच्चों के सकीन को सेहत मन और खुबसूरत रख सकते हैं और साथ ही इसमें पाए जाने वाले एंटी अक्सिडेंट, बिटाइमिन E, बिटाइमिन K और सुद्ध पॉम ओयल अनेको तरह के स्किन इंफेक्शन से भी आपको बचाता है डेक्शन गैनो मसाज ओयल का इस्तमाल अक्सर हम ज़्यादा तर मालिस में करते हैं इसलिए जानना बहुत ज़रूरी है कि डेक्शन मसाज ओयल के इस्तमाल से आपको क्या-क्या और फाइदे मिल सकते हैं तो चलिए अब इसके वारे में थोड़ा बात करते हैं गैनो मसाज ओयल बच्चों को मालिस करने के लिए बहुत ही बहतरीन ओयल प्रूव हुआ है क्योंकि बच्चों का इस्किन बहुत ही सेंस्टिव होता है और डेक्शन गैनो मसाज ओयल प्योर पॉम ओयल के साथ इसमें गैनो डर्मा मिला गया है जिससे अगर आप अपने बेवी को इस तेल से मसाज करते हैं तो उसकी हड़ियां स्ट्रॉंग होती है और मसल्स मजबुत रहती है इसकी सॉप्ट एंड ब्रैटनेश हो जाती है यदि कोई बच्चा जन्म के टाइम से सामला रंग का है तो उस बच्चे को तीन दीन के बाद गैनो मसाज ओयल से पर डे थ्री टू फोर टाइम मसाज करने से बच्चों के रंग में काफी फर्क दिखने लगता है एक्चुली गैनो मसाज ओयल में बिटैमिन E प्रचूर मात्रा में होती है जो मेलानीन प्रोडेक्शन को इंक्रीज करने में काफी हेल्प करती है एंड गैनो डर्मा जो हमारे इसकीन के अंदर सेल के टॉक्षिन को क्लीन कर अंदर से ब्रैटनेश बनाती है यदि आप अपने बच्चों के लिए डैक्शन गैनो मसाज ओयल यूज करती हैं तो आपके बच्चे को नैपी रेसिस, दाद, खुजली या किसी भी तरह का इसकीन एलर्जी, फंगल इंफेक्शन से बचा सकते हैं चुआ इस आपकी है क्योंकि हर माँ अपने बच्चों के लिए कोई न कोई मसाज ओयल डैफनेटली यूज करती है बुढ़ापा कहते हैं ना बुढ़ापा इंसान की उम्र का सबसे खराब दौर माना जाता है अगर हम हिंदुस्तानिक के तौर से बोला जाए तो इसे बुरा आपा भी कहते हैं यानि उम्र का ये वो हिस्सा होता है जिसका आनाता है लेकिन कोई इसे जीना नहीं चाता क्यूंकि बुढ़ापे में इंसान सारेरिक रूप से कमजोर और दूसरों पर निर्वर हो जाता है आखिर बुढ़ापा है क्या और ये क्यूं होता है डेनमार्क के डॉक्टरों का कहना है कि योवान वस्था तक हमारे बॉड़ी में सेल्स बनने की प्रकिरिया चलती रहती है लेकिन बढ़ती उम्र के साथ ये प्रकिरिया कमजोर पढ़ने लगती है और बेकार सेल्स सरीर में इकठा होने लगती है यही सेल्स आगे चलकर बुढ़ापे की वज़र बनती है और आज कल तो ज़दा बीमार होने की बज़ा से भी बुढ़ापा जल्दी ही इंट्री मार देता है और रियालिटी भी यही है बुढ़ापा तो छोड़ो आज तो लोग बाल्यावस्था में ही बीमार हो जाते हैं बोडी के हर एक पार्ट बीमारी से ग्रसित हो जाते हैं अगर आप भी बुढ़ापे से बचना चाते हैं तो डेक्शन प्रोडेक्ट का भरपूर से वन किजिए और डेक्शन गैनो मसाज ओयल से मालिस करें ताकि मांट स्पेसियों में एक नई उर्जा प्रभाइद हो और उन्हें अपने डेली रूटिंग यानि की दिन चरिया पूरी करने में कोई तकलीफ ना हो क्योंकि अब आपकी बुढ़ापे की लाठी आपके बच्चे नहीं ड इसलिए डेक्शन प्रोडेक्ट का भरपूरी यूज करिए और बुढ़ापे में भी आनंद लीजिए आज अगर देखा जाए तो हर इंसान के पास हर चीज है हर वो सुभीदा है बस एक चीज की कमी है और वो है टाइम यानि की समय समय नहीं है और सबसे बड़ी बात तो उन लोगों के लिए जो जॉब करते हैं जो फिल्ड वरकर है भाग दोड की जिन्दगी में नाइन टू फाइप जॉब लाइफ जी रहे हैं जिसमें आपने बच्चे फैमली या फिर अपने आप के लिए टाइम निकाल पाते हैं खैर वो सब छोड़िये ज्यादा डीपली नहीं जाना है लोग जितना भी बीजी हो जाए लेकिन रात में टाइम जरूर मिलता है इसलिए जो फिल्ड वरकर है भाग दोड के बाद थकान का अनुभव करते हैं वो लोग रात में सोते समय गैनो मसाज ओयल की मालिस करें तो इससे दिन भर की थकान दूर हो जाती है इसे काम करने के लिए एक नई उर्जा एक नई एनर्जी मिल जाएगी और आप अपने काम को पूरी फोकस और एनर्जी के साथ कर पाएंगे जब मसल्स को उनके कैपिसिटी के एकोडिंग कड़ी मेहनत करनी की आविस्कता होती है तो इसका परिनाम दर्द हो सकता है और दर यह बहुत ही आम प्रोब्लम है जो सरीर के किसी भी हिस्से में हो सकती है एक चल में मसल्स पैन दो तरह के होती है एक होता है माय लिगिया यानि की पेसियों की पीड़ा और दूसरा माय इस्थिनिया यानि पेसियों की दुरवलता या एक भायानक रोग है जब मानस पेसियो को अधीक हार्ड वर्क करना पड़ता है तो उसमें दर्द होना शुरू हो जाता है कभी-कभी चोट लगने से भी ऐसा प्रॉबलम होता है दूसरी बजा ये भी हो सकती है कि हमारे मानस्पेसियां में एक चिपचिपाहट पदार्थ होती है जिसके कमी के कारण मसल्स पैन शु मालिस जरूर करें इस से थकी हुई मानस्पेसियां को मालिस करने से बहुत ही रिलीफ मिलता है इसे बलट सर्कूलेशन ठीक रहता है एंड मसाज से मानस्पेसियां को पोशन मिलता है और शरीर में एक आवस्यक एनर्जी यानिकी गर्मी उत्पन होती है डेक्षन गैनो हो तो दीन में दो से तीन बार भी मालिस करने से बहुत ही बहुत ही यूजफुल बेनिफिट्स मिलता है यह जरूरी नहीं कि मान स्पेसियों में दर्द किसी बीमारी की बज़ा से ही हूँ इसकी बज़ा एक्सरसाइज करना ज्यादा देर बैठे या लेटे रहना किसी सारेरी गतिविधी को पहली वार करना नस चड़ना या जोड़ परने से भी हो सकती है और मान स्पेसियों में खिचाब खिलाडियों के लिए तो आम प्रोब्लम है क्योंकि मैं पहले बता चुकी हूँ कि मसल्स में अगर अपने छमता के अनुसार ज्यादा हाड़ वर्क करता है तो मसल्स पेन होना आम बात है जो लोग एथलिट्स हैं बोडी विल्डर हैं या खिलाड़ी हैं उन लोगों के लिए गैनो मसाज ओयल बहुत ही बेश फिट्स हो सकती है गैनो मसाज ओयल की मसाज से खिलाडियों के मान स्पेसियों में खिचाव की समस्या को समात करता है एवं पूरे सरीर के लचिलेपन को बनाये रखता है जिन लोगों को रात में नीद नहीं आती और निंद्रा की प्रोबलम है टेंसन है इस्ट्रेस है तो उन काफी अच्छी नीद आएगी और एक टिफ्स आप लोगों के लिए डियक्सन गैनो मसाज ओयल को डियक्सन गैनो जी तूट पेस्ट के साथ मिला कर अगर बालों में यानि की माथे में मसाज किया जाए तो उसके सरदर्द ठीक हो जाते हैं और टेंसन इस्ट्रेस का रूप में ही इस्तमाल कर सकते हैं बट ऐसा नहीं है इसे हम कोस्मेटिक रूप में भी इस्तमाल कर सकते हैं क्योंकि इसमें पाए जाने वाले पॉम ओयल कई सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स में भी इस्तमाल किये जाते हैं इसलिए हम इसे अपने फेस के लिए इस्तमाल कर स रात को सोने से पहले गैनो जी सौप से चेहरे को वास करने के बाद गैनो मसाज ओयल से परति दिन मालिस करें तो फेस के इसकिन सौप्ट एंड ब्राइटनेस रहती है और धीरे धीरे इसकिन प्रोबलम जैसे दाग धपबे कील मुहासे जुर्रियां ठीक हो जाती है चेहरे प टॉप्ट एंड पिंक कलर के बने रहेंगे और जिसके ब्लैक है उसका धीरे धीरे लिप्स रैड कलर यानि की लाल भी होने लगेंगे गैनो मसाज ओयल हेयर के लिए भी बहुत ही अच्छा फैदा करता है भरजिन कोकोनट ओयल में गैनो मसाज ओयल को मिला कर अपने बालों का जड़ना बालों का तूटना बालों का और समय से सफेद होना दो मुहे होना रूसी की प्रॉब्लम यानि की बालों से समदित कोई भी प्रॉब्लम है तो इससे चुटकरा मिल सकते है गैनो मसाज ओयल से फैसियल भी कर सकते हैं क्योंकि इसमें किसी भी तरह का आर्टिफि के लिए ये तेल सूटेबूल है बलकि इस तेल का इस्तमाल करने से किसी भी परकार का तो अच्छा रोग नहीं होता क्योंकि इसमें 30% गैनो डर्मों होने के कर यह आपके इसकीन की अच्छी देखवाल करता है और लंबे समय तक इसका इस्तमाल करने के बावजुद भी किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता और हां सबसे इंपोर्टेंट बाते गैनो मसाच ओयल को जब भी यूज करें पहले बोटल को अच्छी तरह से हिला लें क्योंकि गैनो डर्मा नीच्छे तले में बैठ जाती है और हां थेली पर लेकर हलकी हाथ से मसाच करें य गैनो मसाच का मेरे हेयर ग्रोथ में बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट आया है और मैं आप लोगों से सेयर भी करना चाहते हूँ बट आज की विडियो बहुत लंग हो गई बहुत सारा सीक्रेट और टिप्स बच गई जो आप लोगों से सेयर करना बांकी है तो मैं वीडियो इसी टॉपिक पर लाने वाली है ओके फ्रेंड्स I hope कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो अपने डियक्शन मेंबर अपने डियक्शन फैमली को जरूर सेयर करें और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें डियक्शन गर्ल को सपोर्ट करें फिर मिलते हैं एक नए टोपिक एक नए वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू एन गूड मॉर्निंग ओल अफ यू